हेलो एंड नमस्कार एवरीवन। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं fibroids के बारे में, क्योंकि आपने जब अल्ट्रासाउंड कराया होगा तो आपको रिपोर्ट्स में दिखा होगा कि fibroids हो रहे हैं, कहीं लिखा होगा कि कुछ लेशन बन रहे हैं या myomas बन रहे हैं। तो fibroids को myomas या fibromas के नाम से भी जाना जाता है। अब बेसिकली fibroid है क्या? तो fibroid एक नॉन कैंसरस ग्रोथ होती है जो uterus में भी हो सकती है और uterus के बाहर भी हो सकती है। तो ये जब ग्रोथ होती है तो ये एबनॉर्मल ग्रोथ है, ऑब्वियसली यहाँ पर डेड स्किन टिश्यू सेल सब इकट्ठा हो गया, बट इनमें कोई fluid फिल्ड नहीं होता है और यही इन्हें डिफरेंट करता है सिस्ट से, क्योंकि जब सिस्ट बनेगा तो वो fluid फिल्ड होगा या पस फिल्ड होगा, बट जब fibroid बनेगा तो इसमें कोई भी fluid कलेक्शन नहीं होगी, बट ये एक नॉन कैंसरस ग्रोथ्स होती हैं। अब fibroid जब हो रहा है तो कितने तरीके का हो सकता है और कहाँ कहाँ आपको मिल सकता है? तो सबसे पहले जो fibroid होता है वो इंट्राम्यूरल तरीके का होता है। इंट्राम्यूरल fibroid मतलब जैसे आपको यूट्राइन की मस्कुलर वॉल में ही मिल रहा है। देन आपको एक fibroid मिलता है जिसको हम subserosal बोलते हैं। subserosal fibroid जो होता है वो uterus के बाहर की लाइनिंग पे मिलता है, और जब subserosal fibroid अपनी स्टेम बना दे या अपने आप को और ग्रोथ कर दे या एक पिडंकल जैसा कुछ भी ग्रोथ की तरफ वो ले जाए और वो कैंसरस में कन्वर्ट हो जाए तो वो पिडंकुलेटेड fibroid बन जाता है। नेक्स्ट जो fibroid होता है वो सब म्यूकोजल होता है। तो ये fibroid ज़्यादातर आपको uterus के मिडिल लेयर जो मायोमीट्रियम होता है वहाँ पे पाया जाता है। तो ये जो लोकेशंस हैं इनकी बदल जाती है टाइप्स के हिसाब से। और लास्ट बट रेयर हमें सर्वाइकल या cervix fibroid भी मिल जाते हैं, जो आपको cervix पे, जो वजाइना के ऊपर cervix होती है वहाँ पे fibroids पाए जाते हैं। तो इतने तरीके के fibroid हैं और ये क्या symptoms दे सकते हैं और कब आपको इलाज कराना और कैसा इलाज कराना है इस बारे में भी हम बात करेंगे। तो symptoms में अगर मैं बात करूं, usually fibroid smaller in size होता है और जनरली आपको इसमें ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जैसे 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 आपकी एज प्रोग्रेस करती जाती है और अगर वो साइज़ में छोटा है, आपको कोई पेन नहीं दे रहा, इरेगुलर मेंसेस नहीं दे रहा, तो आप उसको अनट्रीटेड छोड़ सकते हैं और वो डिजॉल्व खुद से होना शुरू हो जाता है। बट अगर fibroid आपका इंट्राम्यूरल है या सब म्यूकोजल है तो ये प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम दे सकता है, कंसीव करने में प्रॉब्लम दे सकता है और आपका अगर कंसीव हो गया है तो मिसकैरेज भी करा सकता है। तो इन दोनों लोकेशन पे अगर fibroid बन रहा है तो ट्रीटमेंट की ज़रूरत आपको पड़ती है अर्ली एजेस से। अब symptoms, जैसे मैंने बोला, symptoms हो सकता है कि कुछ fibroid इतने बड़े हो जाते हैं कि वो ऐसे स्वेलिंग दिखाते हैं कि जैसे आप प्रेग्नेंट है ऐसी स्वेलिंग आ रही है, या वो पेन दे सकते हैं, वो हैवी मेंस्ट्रुएशन दे सकते हैं, इरेगुलर ब्लीडिंग दे सकते हैं, डिस्कम्फर्ट दे सकते हैं, यूरिन में प्रॉब्लम कर सकते हैं और इंटरकोर्स करते हुए भी पेन डेवलप कर सकते हैं। तो अगर ऐसे symptoms आपको देखने को मिल रहे हैं और आपका fibroid का साइज इतना बड़ा है कि आप प्रेग्नेंट जैसे लग रहे हो, आपको समझाने के लिए मैं वर्ड यूज़ कर रही हूँ, तो आपको इसको इमीडिएटली सर्जरी से रिमूव करा देना चाहिए, ट्रीट करा लेना चाहिए, नहीं तो आ, ये बस्ट भी हो सकते हैं और आपके इंटरनल ऑर्गन्स पे कोई भी कॉज, कोई भी हार्म कर सकते हैं। अब अगर मैं बात करूं कि साइजेस इनका छोटा है और लोकेशन ऐसी नहीं है जो प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम दे रही है, तो आप इसको अनट्रीटेड छोड़ दीजिए अगर symptoms नहीं है, क्योंकि इनका जो कारण है डेवलप होने का, बढ़ने का, वो high oestrogen and progesterone levels की वजह से ये ग्रोथ होता है। क्योंकि जब ईस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन आपकी मेंस्ट्रुअल साइकिल में घटते बढ़ते हैं तो ये हर महीने यूट्राइन लाइनिंग को कंस्ट्रक्ट करते हैं या रिकंस्ट्रक्ट करते हैं, रीजनरेट करते हैं। अब ये इतने अगर हाई हैं या फ्लक्चुएटेड हैं तो ये ग्रोथ बना देते हैं, एक्स्ट्रा ग्रोथ, जिन्हें हम fibroid बोलते हैं। अब जैसे जैसे एज प्रोग्रेस हो रही है और आपको symptoms फील नहीं हो रहे हैं, प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम नहीं है, तो आप इन्हें अनट्रीटेड छोड़ सकते हैं, क्योंकि जैसे जैसे एज प्रोग्रेस होगी वैसे वैसे आपका मेनोपॉज भी आता जाएगा और मेनोपॉज जब आता है तो ये हार्मोन्स कम हो जाते हैं। कम होने की वजह से इन growths को कोई भी ब्लड सप्लाई नहीं मिलती है और ये growths प्रमोट नहीं होती हैं। बट अगर आपको ये कोई भी परेशानी दे रहा है तो आप डिपेंडिंग ऑन द कंडीशन आप इमरजेंसी में सर्जरी भी करा सकते हो, और अगर साइजेस छोटे हैं तो आप ऑल्टरनेट पैथीज जैसे आयुर्वेदा, होम्योपैथी चूज़ कर सकते हैं और इनका साइज रिड्यूस कर सकते हैं। अगर आपको इरेगुलर मेंसेस हैं या पेन है, डिस्कम्फर्ट है, इंटरकोर्स करने में प्रॉब्लम है, पेन आ रहा है, यूरिन में प्रॉब्लम है, तो ये सारे symptoms आयुर्वेदा से कंट्रोल हो सकते हैं और ठीक हो सकते हैं, और आयुर्वेदा मेडिकेशन से इनका साइज़ भी डिजॉल्व हो सकता है और साइज़ भी छोटा हो सकता है और धीरे धीरे आपको fibroid से आराम मिल जाएगा और fibroid से छुटकारा मिल जाएगा। और अगर नहीं मिल पा रहा है तो आप नीचे दिए गए नंबर पे मेरी टीम से बात करें, हमसे मिलने आएँ और अपने fibroid का सोल्यूशन पाएँ। Thank you and take care.